Hello everybody, welcome back to my channel. मैं एकता, आपका मेरे चैनल Ekata creations में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग। इसके लिए मैंने ये फैब्रिक लिया है। ये ब्लाउज़ का फैब्रिक मुझे एक साड़ी के साथ ही रिसीव हुआ था और ये जो फैब्रिक है, ये देखिए, ये कुछ इस तरह का फैब्रिक मुझे मिला था। इसमें हाफ पार्ट पे ये ब्रोकेट का काम किया हुआ है और हाफ पार्ट इसका प्लेन है। और इसके लिए मैंने लाइनिंग का जो फैब्रिक लिया है, ये कॉटन लाइनिंग का फैब्रिक है और ये मैंने वन मीटर इसके लिए यूज़ किया है। और ये जो ब्लाउज़ है, ये एक जैकेट स्टाइल का ब्लाउज़ बनकर रेडी हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले हम ब्लाउज़ के लाइनिंग की कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लाइनिंग के फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लिया है और यहाँ पर जो लाइनिंग का फैब्रिक है उसकी लेंथ मैंने सिक्सटीन इंचेस रखी है और विड्थ इलेवन इंचेस रखी है। इस तरह से फोर फोल्ड करने के बाद इसके फोल्डेड साइड से मैं यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव इंचेस शोल्डर के लिए मार्क कर रही हूँ और इसके बाद मैं आर्म होल के लिए यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस मार्क कर रही हूँ। ये आर्म होल डेप्थ है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस। इसके बाद फ्रंट आर्म होल के लिए मैं वन इंच अंदर की तरफ मार्क करूँगी और इस तरह से ये फ्रंट का आर्म होल भी मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर नेक के लिए फोर इंचेस ड्रॉ कर रही हूँ और यहाँ पर शोल्डर डाउन कट मैं हाफ इंचेस डाउन लेते हुए लगा रही हूँ। इसके बाद यहाँ पे टक्स के लिए मैं यहाँ पर टेन इंचेस ऊपर से और फोर इंचेस सेंटर से मार्क कर रही हूँ और यहाँ पर वन वन इंचेस मैं दोनों साइड पे मार्क कर रही हूँ इस लाइन के। यहाँ पे टू इंच का टक्स बनेगा। यहाँ पर मैं चेस्ट की मार्किंग कर रही हूँ। मेजरमेंट मैं आपको स्क्रीन पे बता दूँगी। यहाँ पे मैं नाइन पॉइंट फाइव इंचेस क्यों मार्क कर रही हूँ और ये नीचे मैं यहाँ पर टेन इंचेस मार्क कर रही हूँ। वेस्ट वैसे थर्टी टू है तो एट इंचेस होता है और टू इंच मैंने यहाँ पे प्लस किया है यहाँ पर जो मैं टक्स लगा रही हूँ उसके लिए। और उसके बाद मैं एक्स्ट्रा यहाँ पे मार्जिन ले लूँगी वन पॉइंट फाइव इंचेस का और इस तरह से मैं इसको कट कर लूँगी। अब यहाँ पे मैं फ्रंट का जो आर्म होल है वो कट कर लूँगी। अब फ्रंट के नेक के लिए मैंने सेंटर से फोर इंच मार्क किया है और डेप्थ यहाँ पे सेवन इंच मार्क किया है और मैं यहाँ पर नेक ड्रॉ कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने ये वी शेप में नेक ड्रॉ कर लिया है। ये फ्रंट का नेक है। अब इसको मैं कट कर लूँगी। अब इसके बाद मैं बैक का नेक ड्रॉ करूँगी। तो यहाँ पे मैंने सेंटर से फोर इंचेस और टॉप से टू इंचेस ड्रॉ किया है और इस पर मैं एक राउंड नेक ड्रॉ कर लूँगी। इसके बाद जो मैंने पहला वाला नेक ड्रॉ किया है वहाँ से नीचे की तरफ टू इंचेस और सेंटर से थ्री पॉइंट फाइव इंचेस पे इस तरह से मार्किंग करूँगी और ऊपर से टेन इंचेस पे ये मार्क करके मैं यहाँ पे एक वी शेप का पैटर्न ड्रॉ कर लूँगी इस तरह से। अब इसको मैं कट कर लूँगी।
अब मैं ब्लाउज़ के बैक साइड पे भी टक्स की मार्किंग कर लूँगी। तो इसके लिए मैंने टॉप से टेन इंच पे मार्क किया और सेंटर से फोर इंच पे मार्क किया है। और इस तरह से मैं यहाँ पर हाफ हाफ इंच दोनों साइड लेते हुए इस तरह से वन इंच की टक्स की मार्किंग कर लूँगी। अब मैं अस्तर के फैब्रिक को मेन फैब्रिक पर रख कर कट कर लूँगी। तो ये देखिए, प्लेन वाले पार्ट से मैं ब्लाउज़ का ये पीस कट करूँगी, ब्लाउज़ का फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट। तो इस तरह से मैं इसको रख कर कट कर लूँगी और थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए मैं इसे कट करूँगी। इसके बाद मेन फैब्रिक को मैं सीधा रखूँगी और उसके ऊपर अस्तर का फैब्रिक इस तरह से रख लूँगी और इसके नेक वाले पार्ट पर और इसके बॉटम वाले पार्ट पर मैं स्टिच लगा दूँगी। और ये देखिए, बीच में जो पैटर्न है उस पर भी मैं स्टिच लगा लूँगी और उसके बाद मैं इसे पलट लूँगी। इसी तरह से फ्रंट वाले पार्ट के भी नेक पे और बॉटम पार्ट पे मैं स्टिच लगा लूँगी और इसे पलट लूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने ब्लाउज़ के फ्रंट पार्ट के नेक पे और बॉटम पे स्टिच लगा लिया है। अब इसके बाद इसके नेक वाले पार्ट पे मैं इस तरह से हल्के हल्के कट्स लगाऊंगी, छोटे छोटे से कट्स लगाऊंगी और इसके बाद इस फैब्रिक को मैं पलट लूँगी। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको पलट लिया है। अब पलटने के बाद इसके नेक वाले पार्ट पे और इसके बॉटम वाले पार्ट पे मैं टॉप की स्टिच लगा दूंगी और इसका जो टक्स है उस पर भी मैं स्टिच लगा लूँगी और यहाँ पर इसको चारों तरफ से स्टिच करके सिक्योर कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ब्लाउज़ के फ्रंट पार्ट के बॉटम वाले पार्ट पे भी मैंने स्टिच लगा लिया है, नेक पर भी मैंने टॉप की स्टिच लगा ली है और इसके टक्स भी मैंने बनाकर रेडी कर लिए हैं और इसको चारों तरफ से स्टिच करके सिक्योर कर लिया है। अब मैं इसमें एक और टक्स लगाने वाली हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मैं इसको लगाऊंगी। तो इसके लिए मैंने टॉप से यहाँ पर 5.5 इंचेस मार्क किया है और यहाँ पे मैं हाफ इंच का टक्स लगाऊंगी। ये देखिए इस तरह से। इससे जो यहाँ आर्म होल के पास जो थोड़ा सा उभार आता है वो नहीं आता। तो यहाँ पर मैं एक टक्स लगा लूँगी और इसको जहाँ पर ये पहले वाली टक्स है वहाँ तक मैं इसको मिला लूँगी। अब ये ब्लाउज़ का बैक वाला पार्ट है, इसके भी बॉटम वाले पार्ट पे मैंने स्टिच लगा लिया है और इसका जो ये नेक वाला पार्ट है इस पर भी मैंने इस तरह से स्टिच लगा लिया है। इसको मैं सेंटर से कट करूँगी क्योंकि ये बैक ओपन ब्लाउज़ बनकर रेडी होगा। तो इसको मैंने इसी तरह से स्टिच किया है।
अब इसके बाद इसके नेक वाले पार्ट पे मैं इस तरह से कट्स लगा लूँगी और इसके जो सेंटर में ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको मैं कट करके अलग कर लूँगी। ये जो ब्लाउज़ है ये बैक ओपन ब्लाउज़ है, तो इसका बैक का जो नीचे वाला पार्ट है उसे मैं बाद में नेक बनने के बाद कट करूँगी। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मैंने कट कर दिया है और इसके सेंटर वाले पार्ट पे भी मैं छोटे छोटे से कट्स लगा लूँगी और इस फैब्रिक को मैं पलट लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से मैंने इस ब्लाउज़ के बैक वाले पार्ट को अच्छे से पलट लिया है और इसके बाद मैंने इसके नेक वाले पार्ट पे और बॉटम वाले पार्ट पे टॉप की स्टिच लगा दी है और इसके टक्स को भी मैंने स्टिच कर लिया है। अब इसको बॉटम वाले पार्ट से भी मैं कट कर लूँगी। ये देखिए, क्योंकि ये बैक ओपन ब्लाउज़ मैं यहाँ बनाऊँगी, यहाँ पर मैं आई पट्टी और हुक पट्टी लगाऊँगी। तो इस तरह से मैंने ये बैक वाले पार्ट को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है और यहाँ पर मैं हुक पट्टी और आई पट्टी लगा लूँगी। तो इस तरह से मेरा ये बैक का पार्ट बनकर रेडी हो गया है। अब मैं फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को शोल्डर के पास से जॉइंट कर लूँगी। अब फ्रेंड्स, मैं इसके लिए एक जैकेट बना रही हूँ, वन साइडेड जैकेट। तो इसके लिए मैंने ये अस्तर का फैब्रिक लिया है, इसको मैंने फोर फोल्ड कर लिया है और इसकी लेंथ मैंने सिक्सटीन इंचेस और इसकी विड्थ मैंने इलेवन इंचेस रखी है। इसके बाद मैंने यहाँ पे शोल्डर ड्रॉ किया है जो कि सेवन पॉइंट फाइव इंचेस रखा है और आर्म होल की डेप्थ मैंने यहाँ पे सेवन इंचेस रखी है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे आर्म होल ड्रॉ कर लिया है और फ्रंट के आर्म होल के लिए मैंने वन इंच अंदर की तरफ मार्क करते हुए फ्रंट का आर्म होल भी ड्रॉ कर लिया है। और यहाँ पर मैंने थ्री पॉइंट फाइव इंचेस नेक के लिए ड्रॉ किया है सेंटर से और उसके बाद सेवन इंचेस ऊपर से टॉप से ड्रॉ करके मैं यहाँ पर वी नेक ड्रॉ कर लूँगी। हल्का सा शेप देते हुए मैं इस वी नेक को ड्रॉ कर लूँगी इस तरह से। और ये जो मेरा जैकेट बनकर रेडी हो रहा है ये वन साइडेड जैकेट है, इसमें सिर्फ वन आर्म होल होगा, दोनों साइड आर्म होल्स नहीं होंगे। अब मैं इस जैकेट के बॉटम वाले पार्ट पे सेंटर की मार्किंग कर रही हूँ। इसके बाद मैं यहाँ नीचे पे वेस्ट की मार्किंग करूँगी। तो वेस्ट यहाँ पे थर्टी टू इंचेस है, थर्टी टू इंचेस को फोर से डिवाइड करेंगे तो एट आएगा और प्लस वन इंच टक्स का जोड़ के यहाँ पर नाइन इंचेस आएगा। और यहाँ पर मैं टक्स की मार्किंग कर रही हूँ जो कि टॉप से टेन इंच पर और सेंटर से फोर इंच पर है। और इस तरह से यहाँ पर मैं वन इंच का टक्स लगा लूँगी। और ये जो टक्स है ये सिर्फ जैकेट के वन साइड पे लगेगा, दूसरे साइड पे हम टक्स नहीं लगाएंगे, इससे फिटिंग बहुत अच्छी आएगी। अब मैं यहाँ पे चेस्ट की मार्किंग कर रही हूँ जो कि नाइन पॉइंट फाइव इंचेस है।
अब इसके बाद सेंटर से दूसरे साइड पे मैं वेस्ट की मार्किंग कर रही हूँ, जो कि एट इंचेस रहेगी क्योंकि यहाँ पे टक्स नहीं लगेगा। और इस पॉइंट को मैं ऊपर जो मैंने नेक का सेंटर पॉइंट लिया था वहाँ से मैं इसको जॉइंट कर लूँगी। इस तरह से तिरछा मैं इसे जॉइंट कर लूँगी। और इसके बाद मैं इस फैब्रिक को कट कर लूँगी और यहाँ पर अभी सिर्फ मैं बैक का आर्म होल कट करूँगी, फ्रंट का आर्म होल मैं मेन फैब्रिक पर ही कट करूँगी क्योंकि ये वन साइडेड जैकेट है और इसका जो आर्म होल है वो राइट हैंड साइड पे आएगा, तो इसलिए हम इसका जो आर्म होल का फ्रंट कट है वो मेन फैब्रिक के ऊपर ही देख कर करेंगे। इस तरह से अस्तर पर कट करने से कन्फ्यूजन हो सकता है, तो इसलिए यहाँ पर सिर्फ मैं बैक का जो आर्म होल है उसको ही कट करूँगी दोनों पार्ट्स पे। और इसे मेन फैब्रिक पे कट करने के बाद फिर मेन फैब्रिक पे मैं इसका फ्रंट का जो आर्म होल है उसको कट करूँगी। तो इस तरह से मैंने जैकेट के दो पार्ट्स कट करके रेडी कर लिए, फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट। अब इसके जो बैक वाले पार्ट है उस पर भी मैं टक्स की मार्किंग करूँगी, सेम जैसे मैंने फ्रंट वाले पार्ट पर किया था। अब इसके बाद मैं इसको मेन फैब्रिक के ऊपर रख कर कट कर लूँगी। ये जो मेन फैब्रिक है इस पर बूटे बने हुए हैं और ये वन साइडेड ऊपर की तरफ इस तरह से बूटे बने हुए हैं, तो इसलिए मैंने इस फैब्रिक को इस तरह से रख कर कट किया है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो फ्रंट वाला पार्ट है ये वाला, इसको मैंने राइट साइड पर जो आर्म होल आ रहा है उसके ऊपर इस तरह से रखा है फ्रंट वाले पार्ट को, और वो दूसरा वाला जो है वो बैक वाला पार्ट है। और इसका फ्रंट का आर्म होल है उसको मैंने कट कर लिया है। और इसके बाद मैंने इसके आर्म होल पर और इसके ये नेक वाले पार्ट पर और इसके बॉटम वाले पार्ट पर स्टिच लगा लिया है। और स्टिच लगाने के बाद मैंने इस पर इस तरह से कट्स लगा लिए हैं और कट लगाने के बाद इस फैब्रिक को मैंने पलट लिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इस जैकेट के फैब्रिक को स्टिच करके पलट लिया है। और पलटने के बाद मैं इसके ऊपर टॉप की स्टिच लगा लूँगी, इसके आर्म होल वाले पार्ट पे और इसके बॉटम वाले पार्ट पे और इसके नेक वाले पार्ट पर भी, ये जो तिरछा जो पार्ट है नेक से लेके नीचे तक उस पर भी, और इस पर मैं टक्स की सिलाई लगा लूँगी। अब फ्रेंड्स मैं इसके जो फ्रंट वाले पार्ट है इस पर एक और टक्स लगाऊंगी इसके आर्म होल के पास, जिससे यहाँ पर जो हल्का सा उभार आता है वो ना आए। तो मैंने ऊपर से 5.5 इंचेस मार्क कर लिया है और इसके बाद मैं यहाँ पे हाफ इंच की छोटी सी टक्स लगा लूँगी और इससे फिटिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो इस तरह से ये मेरा जैकेट का फ्रंट पार्ट बनकर रेडी हो गया है। सेम इसी तरह से हम इसका बैक पार्ट भी बनाकर रेडी कर लेंगे और इस पर भी टक्स की सिलाई लगा लेंगे।
अब जैकेट के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को हम शोल्डर के पास से अटैच कर लेंगे और इसके साइड से भी हम इस पर स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से ये वन साइडेड जैकेट बनकर रेडी हो जाएगा। इस पर हमें यहाँ पर डोरियाँ लगानी है। अब मैं यहाँ पर स्लीव्स के लिए फैब्रिक कट कर लेती हूँ। यहाँ पर इतना ही जैकआउट फैब्रिक बच गया था, तो इस फैब्रिक को मैं इस तरह से टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ। तो यहाँ पर इस फैब्रिक की जो विड्थ है वो सिक्स इंचेस है और लेंथ यहाँ पे ट्वेंटी इंचेस है। इस फैब्रिक पर इस तरह से बूटे बने हुए हैं, वन साइडेड ऊपर की तरफ फ्लावर लिए हुए हैं। तो इसको हमें एक जैसा एक के ऊपर एक प्लेस करना है, जिससे कि दोनों स्लीव्स के जो पैटर्न है वो एक जैसे आए। अब इसके बाद मैं यहाँ पर ये स्लीव्स ड्रॉ कर रही हूँ। तो ये देखिए, यहाँ मैंने कॉर्नर से सेवन इंचेस मार्क कर लिया है और इस पर मैं यहाँ पे स्लीव्स ड्रॉ करूँगी और जो सेंटर से थ्री इंच का पार्ट है उसको मैंने छोड़ दिया है, ऐसे ही वहाँ पे फ्रिल्स बनेंगी। तो इस तरह से जैसे हम स्लीव्स ड्रॉ करते हैं वैसे ही हम स्लीव्स ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पर ये प्लेन फैब्रिक बच गया है, तो इसको मैं नीचे बॉर्डर की तरह अटैच करूँगी इसमें। तो इसको मैं कट कर लेती हूँ। ये थ्री इंच के करीब ये बॉर्डर बच गया था, तो इस बॉर्डर को मैं इसके साथ अटैच कर लूँगी। तो इस तरह से अटैच करने के बाद ये मेरा एट इंच लेंथ का स्लीव्स बनकर रेडी हो जाएगा। तो इसको मैंने इस तरह से कट कर लिया है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने फ्रंट का जो कट होता है स्लीव्स का वो भी मैंने यहाँ पे कट कर लिया है। अब इसके बाद मैंने मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पे दोनों साइड पे फाइव फाइव इंच मार्क कर लिया है। अब इन दोनों फाइव इंच के बीच पे मैं यहाँ पे छोटी छोटी सी प्लेट्स बनाऊंगी इस तरह से, और ये ऊपर नीचे दोनों तरफ सेम रहेंगी। और इसके बाद मैं इसके ऊपर सिलाई लगा लूँगी और इसको मैं मेजर करके देख रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पे ये फोर्टीन इंचेस आ रहा है मार्जिन छोड़ने के बाद। तो इस तरह से मैं इस पर प्लेट्स बना लूँगी और उसे स्टिच कर लूँगी। और इसके बाद यहाँ नीचे में ये प्लेन फैब्रिक है जो थ्री इंचेस का, उसको मैं इस तरह से जॉइंट कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने ये स्लीव्स बनाकर रेडी कर ली है। पहले मैंने ये प्लेट्स बना ली और उसके बाद इसके ऊपर वाले पार्ट और नीचे वाले पार्ट को स्टिच कर लिया और उसके बाद जो ये थ्री इंच की स्ट्रिप थी उसको मैंने इसके साथ अटैच कर लिया। अब मैं इस स्लीव्स के लिए अस्तर कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने अस्तर को फोर फोल्ड कर लिया है और यहाँ पर मैंने स्लीव्स की लेंथ ली है एट पॉइंट फाइव इंचेस और सेंटर से मैंने यहाँ पर लिया है सेवन इंचेस और टॉप से मैं यहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव इंच मार्क कर रही हूँ। इसके बाद इन दोनों पॉइंट्स को मैं यहाँ मिला लूँगी और यहाँ पर बॉटम के आर्म होल के लिए मैं यहाँ पर सिक्स इंचेस ड्रॉ कर रही हूँ।
अब इन सब पॉइंट्स को मैं मिला लूँगी और यहाँ पर ये यहाँ मैंने वन इंच का मार्जिन भी ले लिया है और इसके बाद मैं यहाँ कर्व्स बना लूँगी स्लीव्स पे और ये फ्रंट का जो कर्व है वो भी मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। अब इसके बाद मैं स्लीव्स को कट कर लूँगी। अब इसके बाद मैं इसको स्लीव्स पर अटैच कर लूँगी और इस तरह से बॉटम वाले पार्ट को अटैच करके इसे पलट लूँगी और इसके ऊपर टॉप की स्टिच लगा लूँगी। और इस तरह से ये मेरे दोनों स्लीव्स बनकर रेडी हो गए हैं, जिसको मैं अपने ब्लाउज़ के साथ अटैच कर लूँगी। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने इस स्लीव्स को ब्लाउज़ के साथ अटैच कर लिया है और इसके बाद मैंने यहाँ पे फिटिंग की स्टिच भी लगा दी है और इसके बैक वाले पार्ट पे मैंने हुक पट्टी, आई पट्टी लगा दी है और यहाँ पर हुक्स भी लगा दिए हैं। इस तरह से मेरा ये ब्लाउज़ बनकर रेडी हो गया है। अब ये जो जैकेट वाला पार्ट है ये ब्लाउज़ के राइट हैंड साइड पे आएगा। इसको मैं इस तरह से रखूँगी इसके ऊपर और यहाँ पर मैं डोरी लगाऊंगी। तो डोरी के लिए मैं यहाँ पर लटकन्स तैयार करूँगी। तो इस फैब्रिक में बहुत सारे छोटे-छोटे कतरन बच गए हैं, उससे मैं लटकन बनाऊंगी। तो ये देखिए, ये कुछ पीसेस बच गए हैं, इससे मैंने ये दो रेक्टेंगुलर पीसेस कट कर लिए हैं, जिससे कि मैं पिलो वाला जो लटकन होता है वो बनाऊंगी, दो पीस। इस तरह से इसको तीनों साइड से स्टिच करके इसके अंदर फैब्रिक भर लूँगी और फिर इस तरह से पिलो वाला लटकन बन जाएगा। और ये बचे हुए कुछ फैब्रिक्स हैं, इसको मैंने इस तरह से ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है और इससे मैं कोन शेप के लटकन्स बनाऊंगी। तो नीचे के फैब्रिक को मैं हेम कर लूँगी फोल्ड करके और उसके बाद इससे मैं कोन शेप के लटकन्स बना लूँगी। तो इस तरह से मैंने सारे फैब्रिक को कट करके रेडी कर लिया है। ये देखिए, ये एक पिलो वाला लटकन बनेगा, उसके बाद तीन ये इसमें कोन शेप के लटकन बनेंगे। तो ये मैंने स्ट्रिप्स भी स्टिच करके रेडी कर ली है। इसको मैं सुई धागे की हेल्प से पलट लूँगी। और ये जो मैंने स्क्वायर शेप कट किया था, इसको मैंने पिलो का शेप देखकर स्टिच कर लिया है। और यहाँ पर ये जो ट्रायंगल शेप थे, इसको मैंने नीचे से हैम कर कर रेडी कर लिया है कोन बनाने के लिए। अब मैं स्ट्रिप को सुई धागे की हेल्प से पलट लूँगी। और इसके बाद जो ये स्क्वायर शेप वाला ये फैब्रिक था, इसको मैं इस तरह से पलट लूँगी और इसके अंदर ये जो कटे हुए कतरन है इसको मैं फिल कर दूँगी और इसे ऊपर से स्टिच कर लूँगी। तो ये पिलो शेप का लटकन बनकर रेडी हो जाएगा।
अब इसको मैं डोरी के साथ अटैच कर दूंगी। अब मैंने जो दो छोटी छोटी डोरी बनाई थी उस पर इन कोन वाले शेप के लटकन्स को इस तरह से मैंने स्टिच कर दिया है और स्टिच करके इससे मैं पलट लूँगी। और पलट कर ये जो स्क्वायर शेप वाला मेरा पिलो वाला लटकन है उसके नीचे मैं इसको अटैच कर दूँगी। और इस तरह से मैंने ये दोनों डोरियाँ बनाकर रेडी कर ली हैं। इसको मैं जैकेट्स के दोनों साइड्स पर अटैच कर दूँगी। इस तरह से इस तरह से मेरा ये जैकेट बनकर रेडी हो गया है। और इस जैकेट को आप बहुत सारी कुर्तीज़ के ऊपर वेयर कर सकते हैं, गाउन्स के ऊपर वेयर कर सकते हैं, ब्लाउज़ के ऊपर वेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से ये मल्टीपर्पज़ जैकेट बनकर रेडी हो गया है और इसको वेयर करने से सभी ब्लाउज़ की, कुर्ती की, गाउन के जो लुक है वो बढ़ जाएगा। तो thank you friends for watching.